तो शुरू करें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं business organization के अंदर business unit के बारे में कि क्या गया इसके main factors होते हैं जो की यह decide गरते हैं कि आपकी business unit का size क्या होने वाला है और को किन किन चीजियों का ध्यान रखना है सबसे पहला होता है आपका entrepreneurial skill सबसे पहले आपके अंदर क्या skill है आप क्या initiative ले रहे हो क्या resourcefulness है entrepreneur की आपकी judgment और ability decide करती है कि आप अपनी business unit को अपने business को कितनी उचाहियों तक ले जाओगे दूसरा होता है manager ability किसी भी routine part of business को चलाने के लिए managers appoint किये जाते है अगर firm lucky होती है बहुत ज्यादा तो उसको एक ऐसा manager मिलता है जो कि बहुत great ability वाला होता है वह size की firm को बढ़ाता है अलग-अलग dimensions में अलग-अलग तरह के good decisions लेता है लेकिन अगर नहीं मिला तो जो होगा देखा जाए ठीक है उसके अलग हैंड पर अगर midi cure manager मिल गया तो वह small size firm को manage कर सकता है पर उसके पास कोई ऐसा concept नहीं होगा कि वह उसको events करके large scale पर ले जा स business unit की size को बढ़ाना है तो finance जो है आप किस तरीके से finance से अपनी machines को boost कर सकते हो अगर आपके पास first available है तो ये entrepreneur के लिए बहुत easy हो जाता है अपने business को grow करना है ठीक है चौते number पे आता है business को बढ़ाने के लिए unit को आपके पास labor की ability होनी चाहिए वो भी labor नहीं good skills के साथ labor होन और जो lower level or middle है वो decide करता है कि business का future क्या होगा क्योंकि उसके work से ही आपके product quality अच्छी होगी और उसकी demand बढ़ेगी आपका business का nature क्या है आपका business क्या है वो किस तरीके के returns दे रहा है वो कितना बढ़ा हो सकता है उसकी क्या dimension है क्या constant returns है उसकी किसी statement में ठीक है और आपका जो market है वो कैसा है अगर demand high है तो business जादा market को cover करेगा लेकिन अगर demand limited है तो business जो है वो small scale पही रह जाए वो बड़ी market को cover नहीं कर पाएगा तो ये जो factors होते हैं ये decide करते हैं कि आपका business किस size तक grow करने वाला है I hope so paper के point of view से मैंने short में आपको बहुत अच्छे चीज़ों cover कर द optimization है उसकी playlist का link description में है तो फिर मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए thank you have a nice day